नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Chiniya classes पर। तो राज्य स्तरीय प्रतिभा खोज परीक्षा 2021, तो rbse ने राज्य प्रतिभा खोज परीक्षा की जो आधिकारिक अर्थात ऑफिशियली जो उत्तर कुंजी है वो जारी कर दी है। इसके अलावा यदि आपको किसी भी आ, उत्तर कुंजी मिलाने के बाद किसी भी प्रश्न पर डाउट होता है कि ये सर उत्तर हमारा ये है, सही उत्तर बुक ये बता रही है और इसमें ये दे रखा है, यानी कि किसी भी प्रश्न पे आपको डाउट है तो आप इसके लिए आपत्ति दर्ज करवा सकते हो। तो आपत्ति आपको किस प्रकार से दर्ज करवानी है और कब तक करवा सकते हो, संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा आप ऑफिशियली जो आधिकारिक उत्तर कुंजी है किस प्रकार से प्राप्त कर सकते हो या डाउनलोड कर सकते हो, उससे संबंधित पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें, छोटा सा वीडियो रहेगा, आपको प्रत्येक जानकारी अच्छे से समझ आ जाएगी। यदि वीडियो उपयोगी लगती है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें, शेयर कर दें अधिक से अधिक। और यदि आप हमारे YouTube channel Chiniya classes पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी जानकारियाँ हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलती रही। शुरू करते हैं आज की वीडियो। rajasthan stse answer key। तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान द्वारा 5 दिसंबर 2021 को stse अर्थात राज्य प्रतिभा खोज परीक्षा का सफलतापूर्वक आयोजन करवाया गया। इसमें बड़ी संख्या में छात्रों ने भाग लिया था। तो वे सब विद्यार्थी परीक्षा होने के बाद में बस ऑफिशियल उत्तर कुंजी का इंतजार कर रहे थे। तो rbse ने आधिकारिक वेबसाइट पर इसकी उत्तर कुंजी जारी कर दी है और stse 2021 परीक्षा के लिए 10वीं कक्षा और 12वीं कक्षा के लिए अलग अलग जो परीक्षा है वो आयोजित करवाई गई थी। अब अपने बात करते हैं, ये आधिकारिक अधिसूचना जारी की गई है तो क्या कहा गया इसमें। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर राज्य प्रतिभा खोज परीक्षा 2021 कक्षा 10 व 12, 12 की बात करें तो इसमें तीन वर्ग थे, विज्ञान, वाणिज्य और कला वर्ग की उत्तर तालिका बाबत बाबत इसमें कहा गया बोर्ड द्वारा दिनांक 5 दिसंबर 2021 को आयोजित राज्य स्तरीय प्रतिभा खोज परीक्षा 2021 कक्षा 10 व 12, जिसमें बात करें तो विज्ञान, वाणिज्य एवं कला वर्ग की उत्तर तालिका बोर्ड की जो आधिकारिक वेबसाइट है वहां पर उपलब्ध करवा दी गई है। यदि किसी परीक्षार्थी को उत्तर तालिका में किसी प्रकार के उत्तर में आपत्ति है तो वह बोर्ड की ईमेल आईडी S S T E objection दो हज़ार इक्कीस at the rate Gmail dot com पर मैं प्रमाण यानी कि सबूत के साथ दिनांक 14 दिसंबर 2021 तक निर्धारित प्रारूप में आपत्ति दर्ज करवा सकते हो। प्रारूप क्या है इसको अभी हम आगे दिखाने वाले हैं। इसके उपरांत प्राप्त किसी भी आपत्ति पर विचार नहीं किया जाएगा। डाक द्वारा आपत्तियां स्वीकार नहीं की जाएगी। यानी कि आपको किसी भी प्रश्न पर डाउट लगता है कि सर ये हमारा उत्तर बुक में ये बता रहा है और यहाँ पे ऑफिशियल उत्तर कुंजी में ये बता रहा है, तो आप इसके लिए आपत्ति दर्ज करवा सकते हो। आपत्ति दर्ज जैसे आज 11 तारीख है तो आज उत्तर कुंजी जारी हुई है, तो आज से लेकर के और 14 तारीख तक इसके लिए आपत्ति दर्ज करवा सकते हो। आपत्ति आपको ईमेल के माध्यम से भेजनी है, आप डाक द्वारा भेज रहे हो वो स्वीकार नहीं की जाएगी। आपको ईमेल से किस प्रकार से भेजनी है वो अभी हम पूरा जानकारी आपको बता रहे हैं। तो देखिए ईमेल आपको जब भी आपको जानकारी भेजनी है तो ये जो ईमेल दे रखा है आपको इस ईमेल पे जो मैसेज है वो सेंड करना है। एक बात तो ये होगी। फिर आपको बात करते हैं अपने ये प्रारूप आपको भरना होगा। देखिए इसमें क्या दे रखा है, board of secondary education Rajasthan Ajmer. तो इसमें देखिए नाम दे रखा है, आपको नाम भरना है। जिसको भी आपत्ति दर्ज करवानी है वो अपना नाम भरेगा, अपना रोल नंबर क्या है पेपर में वो भरना है आपको। इसके अलावा यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट दे रखा है, तो यहाँ पे आपको सब्जेक्ट भरने हैं। तीन सब्जेक्ट थे, जैसे कि आपका मेट था, फिर आपका एस था और फिर एल एल सी टी था, लैंग्वेज वाला। अब ऑफिशियल जो आधिकारिक उत्तर कुंजी है वहाँ पे क्या ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे आपको वो भरने हैं। जिस भी प्रश्न में डाउट है यहाँ पे आपको भरना है कि आपका सजेशन क्या, आपको कौन सा उत्तर सही लगता है वो भरना है। यहाँ पे आपको कारण बताना है कि क्या कारण है कि आपको ये उत्तर लगता है, और यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सी बुक में आपने देखा है कि आपका ये उत्तर सही है। आपको सबूत भी साथ में बताना पड़ेगा। आपने जैसे कक्षा दस में हो, आप गणित की बुक में आपको लगता है कि ये सर उत्तर सही है और आपका ये उत्तर सही है और इसमें गलत दे रखा है, तो आपकी बुक गणित की कौन सी है, कौन सा पेज नंबर है और कौन सी प्रश्नावली का कौन सा उत्तर है, यहाँ पे आपको पूरा ब्यौरा इसमें भर के और इसको आपको ईमेल के माध्यम से, इसके अलावा यहाँ पे आपको दिनांक भी लगाना है और सिग्नेचर भी आपको आपका करना है। और चौदह तारीख से पहले पहले यानी कि चौदह तारीख तक आपको ईमेल के माध्यम से, इसके अलावा अपनी जो बुक है उसकी फ़ोटो लेके भी आप ईमेल के माध्यम से पीडीएफ अटैच करके और ईमेल के माध्यम से ये प्रारूप आपको जो साइट अभी मैंने बताई थी, ये जो ईमेल आईडी दे रखी है यहाँ पे, इसके माध्यम से आपको भेजना है। इसी प्रकार बात करें, ये तो था कक्षा दस के लिए, और अब अपने बात करें तो ये है कक्षा बारहवीं के लिए। अगर बारहवीं के लिए स्टूडेंट हो आप तो आपको भी ये सेम प्रारूप भरना है। यहाँ पे सब्जेक्ट, यहाँ पे आपको जो उत्तर दे रखा है ऑफिशियली, यहाँ पे आपका उत्तर भरना है कि आपको क्या लगता है, कारण बताना है, आपकी बुक कौन सी है, कौन सी के अनुसार ये कितना वो जानकारियाँ भरनी है। और जैसे मैंने अभी बताया था उसी प्रकार से आपको ईमेल पे ये पूरी जानकारियाँ आपको इस प्रारूप को भर के, निकाल के प्रारूप को भर के फ़ोटो लेके फिर आपको भेजना है। ये प्रोसेस पूरा रहेगा।
अब अपने बात करें तो आपको डाउनलोड किस प्रकार से करना है वो आपको बता रहा हूँ। इसके दो तरीके हैं। फर्स्ट ये है कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, इसके अलावा कमेंट बॉक्स में हमारे टेलीग्राम ग्रुप chiniya classes का लिंक पिन किया हुआ मिल जाएगा। आप वहाँ से उसको ज्वाइन करके और आप पीडीएफ है वो टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगी, डाउनलोड कर सकते हो। जिसने डाउनलोड कर रखा है उसको वहाँ से मिल जाएगी। इसके अलावा दूसरा तरीका ये रहेगा कि आपको अगर वहाँ से कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप ऐसे कीजिए, rbse की गूगल पे जाइए, rbse लिखना है आपको, ये लिखिए rbse लिख दिया आपने। फिर आपको देखिए बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन पहले पहले जो पेज खुल के आएगा वहाँ पे ऊपर ये लिंक आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। ये जब लिंक ओपन हो जाएगा तो आपको देखिए इस प्रकार का प्रारूप खुल का मिल जाएगा पहला पेज। तो देखिए नीचे नीचे एक साइड में एक इस प्रकार से ये लाइनें चलेगी। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ answer key for STSE 2021, तो आपको इस पर क्लिक करना है और ये जब लिंक ओपन होगा तो आपके पास ये प्रारूप आ जाएगा और यहाँ पे देखिए ओपन, इस पर एक बार फिर क्लिक करना है तो आपकी जो पीडीएफ है stse utter kunji की वो पूरी की पूरी आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगी। आप उसको अच्छे से चेक करिए। चेक करने के बाद में आपको डाउट लगता है तो आप जो मैंने प्रोसेस बताई है उसके माध्यम से आप ईमेल कर सकते हो। इसके अलावा फिर भी आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हो। आपके उत्तर मिलाने के बाद में आपके कितने नंबर बने उस बारे में आप कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य रूप से बताइए। तो ये थी आज की अपनी जानकारी। उम्मीद करता हूँ सब जानकारी आपको अच्छे से समझ और पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल chiniya classes पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी जानकारियाँ चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलते रहे। तो मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक धन्यवाद।